मैं सेल्फ मिनाक्षी आज मैं फर्स्ट क्लास को विशाली हिंधी व्याकराई पाठ जा अध्याई फॉर चार शव्दोर वाक्य करवाने जा रही हूं सभी इसको ध्यान से देखने हैं हम स्वर और व्यांजनों को मिलाकर शव्द बनाते हैं शव्द भाशा के प्रान होते हैं बिना शव्दों के भाशा की कलपना नहीं की जा सकती परतेक शव्द का एक प्रिश्चित और सार्थक अर्थ होता है वर्णों का सही मेल शव्द कहलाता है वर्णों से मिलकर बने कुछ सार्थक शव्द जैसे धन धन कलम सेब सेव बंदर बंदर बोतल बोतल चीकू चीकू लोटा लोटा घोडा घोडा हाथी हाथी नाच पेस वाक्य वाक्य शव्दों के सही मेल से बनते हैं जब आप आपस में बात करते हैं तो कई तरह के वाक्य बोलते हैं जैसे देखो मेरी पतंग कितनी उची उड रही है आज मैं तुम्हें हरा दूंगा इस परकार हम कह सकते हैं कि वर्नों के सही मेल से शव्द और शव्दों के मेल से वाक्य वनते हैं उमीद है कि सब भी को समझ आ गया होगा जैसे मैं फिर से एक फ़र एक्स्प्रेंट कर देती हूं शव्द वो होते हैं जब हम दो तीन चार शव्दों का मेल करते हैं जब मात्रह लगाते हैं जिससे कोई अर्थ निकलत है उसको क्या बोलते हैं शव्द जैसे कलम जैसे मेरे आज खाना नहीं खाया तो यह वी क्या है वाक्य ठीक है जैसे आज हम ग्राउंड में खेलेंगे ठीक है तो यह वी क्या है वाक्य समझ आ गया उमीद है कि सब भी कुछ समझ आ गया होगा धन्यवाद